CorelDRAW tutorial series का यह Part 10 वीडियो है और आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे CorelDRAW के drop shadow, contour, blend, distort इन सभी टूल्स को कि इनका यूज क्या होता है। तो चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ओपन कर लेते हैं CorelDRAW को। यहाँ पर हमने CorelDRAW को ओपन कर लिया है और आज की इस वीडियो में हम एक एक टूल जो हमारे ड्रॉप से रिलेटेड होते हैं, drop shadow से रिलेटेड हैं, Contour से रिलेटेड हैं, इन सभी टूल्स को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे और इनका यूज देखेंगे कि इनका यूज क्या होता है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने यहाँ पे इन सभी टूल्स को कंप्लीट किया, स्ट्राइट लाइन कनेक्टर क्या होता है और पैरेलल डायमेंशन यानी कि जो सभी हमारे टूल्स हैं इन सभी टूल्स को हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट किया। तो हमारा सबसे पहला यहाँ पे ऑप्शन दिया है drop shadow का। drop shadow क्या होता है, जैसे मान लिया हम यहाँ पे कोई काम करते हैं, हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया और इसका यहाँ से हम कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कलर रख लिया, इस वाले कलर को हमने यहाँ पे लिया। अगर हमें इस ऑब्जेक्ट पे कोई भी शैडो अप्लाई करना हो तो हम इसी ऑप्शन की सहायता से शैडो अप्लाई करेंगे। drop shadow पे क्लिक करेंगे और हमें कुछ इस तरीके से एक लाइन खींचेंगे, तो जिस साइड में हमको शैडो चाहिए उस साइड में हम इस तरीके की लाइन खींच लेंगे। जैसे कि हम कुछ इतनी लाइन चाहते हैं, इतने पे शैडो चाहते हैं, क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम इस ऑब्जेक्ट पे शैडो अप्लाई कर सकते हैं। जब हम यहाँ पे शैडो अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हमारे कुछ ऑप्शन आ जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो शैडो है इसका हम कौन सा कलर रखना चाहते हैं, कलर सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन दिया है, इसको हम जिस साइड में रखना चाहें, जिस तरीके से रखना चाहें उस तरीके से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इसी शैडो को थोड़ा ब्राइटनेस या हम इसको ब्लर करना चाहें तो यहाँ से हम अपने शैडो को ब्लर कर सकते हैं। कुछ ऐसे मिडिल में रखना हो तो यहाँ से मिडिल में रख सकते हैं। अगर हम ब्लर नहीं करना तो यहाँ से ब्लर को हम कम कर लेंगे। यहाँ से होता है ऑप्सिटी, यानी कि शैडो को हम कितना शो कराना चाहते हैं, कितना हाईएस्ट कलर इसका होना चाहिए, तो हम इसकी ऑप्सिटी कम ज़्यादा करेंगे। ये यहाँ से अगर हम इसकी ऑप्सिटी अधिक कर लेते हैं तो शैडो जो है, शैडो को हम कुछ और अधिक अट्रैक्टिव कर सकते हैं, यानी कि जिस भी तरीके से हम ऑप्सिटी रखेंगे उसी तरीके से हमारा शैडो यहाँ पे शो होगा। अब यहाँ पे क्या है, लाइनर में हमको रखना है तो लाइनर में रखेंगे, स्क्वायर्ड में रखना है तो हम अपने शैडो को स्क्वायर्ड में रखेंगे। अगर हमें इनवर्स स्क्वायर्ड में रखना हो तो हम इनवर्स स्क्वायर्ड में रख लेंगे। यहाँ से कलर वगैरह है, जिस साइड में इसको हम रखना चाहें यहाँ से भी इसका पोजीशन चेंज कर सकते हैं। ये हमारे शैडो होते हैं, आउटसाइड में रखना हो आउटसाइड में रखेंगे, एवरेज में रखना हो तो एवरेज में रखेंगे। तो ये हमारे शैडो हैं। अगर हम यहाँ से किसी भी ऑब्जेक्ट पे शैडो अप्लाई करना चाहें तो बहुत ही आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। हटाना हो तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे, शैडो हमारा हट जाएगा। अगर यही शैडो मान लिया हमें किसी टेक्स्ट पे अप्लाई करना हो, जैसे कि यहाँ पे हम कुछ टेक्स्ट लिख लेते हैं तो उस पर भी हम अप्लाई कर सकते हैं। अगर शैडो जो होता है, शैडो को हम टेक्स्ट पे अप्लाई करते हैं तो वो भी अप्लाई करते हैं। जैसे यहाँ पे हमने UPCISS prime लिख लिया। थोड़ा इसका साइज यहाँ से हम इंक्रीज कर लेते हैं, साइज बढ़ा लेंगे। अगर हम अब इस टेक्स्ट पे कोई शैडो अप्लाई करना चाहें तो हम यहाँ पे आएंगे और इसमें से हम drop shadow पे टिक कर लेंगे और हम कुछ ऐसे ऐसे रखेंगे तो ये शैडो ही है जहाँ पे हम जिस तरीके से रखना चाहें क्लिक कर देंगे तो टेक्स्ट का शैडो आ जाएगा। फिर वही चीज़ इसका कोई कलर चेंज करना और यहाँ से ऑप्सिटी कम ज़्यादा करना, कितना शो कराना है, फाइदर यानी कि ब्लर करना, किस एंगल में रखना है, मिडिल में रखना है या इनसाइड में रखना है, तो जिस भी तरीके से रखना हो यहाँ पे हम ऐसे शैडो अप्लाई कर सकते हैं। ये हमारा स्क्वायर में रखना हो तो एक एक करके ट्राई कीजिएगा। इस तरीके से अगर जो भी हमको शैडो रखना होता है बहुत ही आसानी से शैडो हम यहाँ पे एडजस्ट करते हैं। फिर इसी में शैडो में हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन दिया है Contour का, इसका काम क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल के लिए हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं। ऑब्जेक्ट हमारा रेडी हो गया। मान लिया ये ऑब्जेक्ट है, हम कुछ इस तरीके से अपने ऑब्जेक्ट में डिजाइन बनाना चाहते हैं, जैसे ये कुछ इतने पे ऐसे डिजाइन बनाना है और हम कुछ इतने पे बनाना है, तो नॉर्मली इस तरीके से भी बना सकते हैं। यही चीज़ अगर हम Contour ऑप्शन से करते हैं तो वहाँ से भी हम इस तरीके के ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। ये हमारा ओरिजिनल ऑब्जेक्ट है। अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ले लेंगे Contour. Contour पे क्लिक किया और यहाँ से थोड़ा हमें कुछ ऐसे इतना हमें ड्रैग कर लेना है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे कुछ ऐसे आ जाएगा। अगर हम और लाइन चाहे यहाँ से ऐसे लाइन करेंगे, इसी तरीके से ऑटोमेटिक Contour की सहायता से हम अपने ऑब्जेक्ट को कुछ इस तरीके से बना सकते हैं। थोड़ा इसको ऊपर करेंगे ऐसे, ये और इस तरीके से हो जाएगा। फिर यहाँ पे हम जितनी लाइनें चाहें यहाँ से लाइनें ले सकते हैं ऐसे, और इसको हम कम ज़्यादा करना चाहें तो कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन दिए है हमारे आउटसाइड Contour. अगर हम जो हमारा ओरिजिनल ऑब्जेक्ट है इसके हम आउटसाइड में Contour करना चाहें तो क्लिक कर देंगे। ये जो ऑब्जेक्ट है अंदर ये ओरिजिनल है और जो हमने बाद में बनाई ये हमारी आउटसाइड में चली जाएंगी, यानी कि इस ऑब्जेक्ट के बाहर चली जाती हैं। ये इनसाइड के लिए होता है, इनसाइड में कुछ इस तरीके से रहेगा। और ये जो हमारा है इस सेंटर के लिए होता है, सेंटर और इनसाइड लगभग सिमिलर ही काम करते हैं। यहाँ पे अगर हम इसमें कितनी गैप करना चाहें तो यहाँ से गैप कर सकते हैं। जो भी स्पेसिंग करना हो यहाँ से हम स्पेसिंग कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे है, मान लिया इसमें हम कोई कलर अप्लाई करना चाहें तो यहाँ से हम कलर में जाएंगे, जो भी कलर रखना हो यहाँ से कलर रख लेंगे। कुछ इस तरीके से कलर हम रख सकते हैं और इसको कम ज़्यादा भी इस तरीके से ही कर सकते हैं। अगर कुछ इस तरीके से स्टाइल बनानी हो तो बहुत ही आसानी से हम स्टाइल बना सकते हैं।
अगर हम यहाँ पे अभी जो रेड कलर है अंदर के लिए होता है, जो कलर है ये कलर आउटलाइन यानी कि इसके लिए होता है, और ये जो कलर है फिल कलर है। अगर इसमें हमें कोई भी कलर फिल करना हो नॉर्मली तो यहाँ से भी कर सकते हैं, या फिर यहाँ से हम कलर फिल करना चाहें तो यहाँ से कलर हम कुछ इसमें फिल कर सकते हैं, और यहाँ पे जो भी कलर फिल करना हो यहाँ से इसके अंदर कलर फिल कर सकते हैं। तो ये कलर कलर फिल के लिए होता है, और यहाँ पे जो ये कलर है ये कलर हमारा आउटलाइन के लिए होता है। इसमें जो आउटलाइन है इनका कलर हम जो भी रखना चाहें तो रख सकते हैं, और आउटलाइन कलर जो यहाँ पे है इसको हम चेंज करना चाहें तो यहाँ पे आएंगे, या फिर यहाँ से भी हम इसका आउटलाइन कलर जो भी रखेंगे वो कलर यहाँ से आउटलाइन का रख सकते हैं। और इसके अंदर जो कलर है, कलर हटाना हो तो यहाँ से कलर हम हटा भी सकते हैं, और आउटलाइन का कलर भी यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन दिया है तुम्हारा, एक एक ऑप्शन दिया है एक्सप्लोरेशन का। यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, कलर है। अगर हम इनको कुछ इस स्टाइल में करना चाहें तो इस स्टाइल में यहाँ से हम कलर मैच कराएंगे। यहाँ से हम जो भी कलर मैच कराएंगे दोनों एक ही साथ काम करते हैं। जिस तरीके से रखना हो उस तरीके से ऑब्जेक्ट को रख सकते हैं। इस स्टाइल में रखना हो तो यहाँ से हम जो भी सेलेक्ट करेंगे, लाइनर कंटोर कलर्स पे क्लिक करेंगे तो लाइनर में आएगा। तो यही चीज़ हम अगर अदर स्टाइल में करना चाहें तो यहाँ से अदर स्टाइल में भी कर सकते हैं। ये हमारा अगर हम इसके कॉर्नर राउंडेड में करना चाहें तो यहाँ से राउंडेड में कर लेंगे, और यही चीज़ हम अगर कुछ दूसरे ऑब्जेक्ट में करना चाहें तो दूसरे ऑब्जेक्ट में कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करो, राउंडेड में है, बेवल कॉर्नर्स में करना है या फिर मिटैड कॉर्नर्स में करना हो तो यहाँ से हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे हम कंटोर कंटोर की सहायता से अपना ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं। और फिर इसी में जो नेक्स्ट टूल है, नेक्स्ट टूल है हमारा Blend tool. Blend tool क्या होता है, जैसे कि मान लिया कोई ऑब्जेक्ट बनाया और एक और दूसरा ऑब्जेक्ट यहाँ पे हम कुछ ऐसे बना लेते हैं, तो इन दोनों ऑब्जेक्ट को जोड़ने के लिए Blend tool का यूज करते हैं। अगर हम इसके बीच में अदर ऑब्जेक्ट चाहें तो बहुत ही आसानी से Blend tool क्लिक करेंगे और ऐसा पकड़ के ड्रैग करेंगे, इस तरीके से जो भी ऑब्जेक्ट बनाना हो यहाँ से हम बना सकते हैं। इसको हम जिस साइड में रोटेट करके रखेंगे उस साइड में यहाँ पे हम रख भी सकते हैं। जैसे यहाँ पे Blend tool पे हमने क्लिक किया और इस वाले ऑब्जेक्ट को उठा के ऐसे रख देंगे तो ये इस तरीके से हो जाएगा, इसको ऐसे रखेंगे तो इस तरीके से हो जाएगा। फिलहाल Blend tool का यूज हम आगे देखेंगे जब कोई ऑब्जेक्ट बनाएंगे, जब कोई हम प्रोजेक्ट बनाएंगे और या फिर कोई लोगो बनाएंगे तब हम Blend tool का यूज देखते हैं। फिर इसी के नीचे यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है डिस्ट्रोट का। डिस्ट्रोट क्या है, जैसे कोई ऑब्जेक्ट हम बनाते हैं और डिस्ट्रोट ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं, DistortTool या ऑब्जेक्ट या ऑप्शन हम सेलेक्ट करेंगे और इसकी हमें जो भी स्टाइल देना हो, ऐसे जो भी स्टाइल देना हो यहाँ से हम इसकी स्टाइल दे सकते हैं। जिस भी स्टाइल में रखना हो क्लिक करेंगे उस स्टाइल में बन जाएगा। यहाँ पे जो भी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट होगा उस स्टाइल में बन जाएगा। अगर इस स्टाइल में रखना हो तो इस स्टाइल में रख सकते हैं। लेकिन मान लिया कोई दूसरा ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिया, जैसे हम यहाँ पे एक सर्कल ले लेते हैं, सर्कल को हमने यहाँ पे ड्रा किया।
फिर यहाँ पे आएंगे और हम ले लेंगे इसी में DistortTool और यहाँ पे कुछ इस वाले टूल को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे इसको हम जितना अधिक रोटेट करेंगे ये तो जिस एंगल में रोटेट करेंगे उसी तरीके का ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो इस तरीके से हम बना सकते हैं नॉर्मल। यहाँ पे जो भी बनाना हो यहाँ पे बना लेंगे, कितने एंगल पे हमको डिग्री में रोटेट करना हो। बहुत ही आप, आसान ऑप्शन है। जिस भी डिजाइन में कन्वर्ट करना चाहो यहाँ से डिस्टॉर्ट ऑप्शन में उस ऑब्जेक्ट को उस डिजाइन में कन्वर्ट कर सकते हो। एनवलप क्या है, नॉर्मली अगर हम कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं, जैसे हमने इस वाले ऑब्जेक्ट को बनाया, एनवलप की सहायता से उस ऑब्जेक्ट को हम अपने अकॉर्डिंग डिजाइन कर सकते हैं। पॉइंट आ जाएंगे, इसको जिस साइड में रखना हो उस स्टाइल में यहाँ से हम रोटेट कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से। ये होता है एनवलप। तो इनको हम जिस तरीके से बनाना चाहें उस तरीके से बना सकते हैं और इसको साइड में थोड़ा रख लेते हैं। फिर इसी में नेक्स्ट ऑप्शन दिया है हमारा, नेक्स्ट ऑप्शन है एक्सट्रूड का। एक्सट्रूड का काम क्या होता है, जैसे हमें कोई थ्री डी ऑब्जेक्ट क्रिएट करना हो, यहाँ पे मान लिया हम कोई रेक्टेंगल ड्रा करते हैं, ऐसे रेक्टेंगल ड्रा किया और हम यहाँ पे आके एक्सट्रूड पे टिक करते हैं और हम कुछ ऐसे ड्रा करेंगे। ऐसे अगर ऐसे ड्राई करेंगे तो मान लिया हमारा थ्री डी ऑब्जेक्ट है, अगर हम इसको थ्री डी में रखना चाहें, फिर यहाँ पे नेक्स्ट कलर आ जाते हैं, जो भी कलर फिल करना हो यहाँ से हम कलर फिल करेंगे और यहाँ से कुछ ऐसी डिजाइन अप्लाई कर लेंगे। तो ये ऑप्शन है, इनको आप जितने एंगल पे रखना चाहो उतने एंगल पे रख सकते हो, जिस भी डिजाइन में बनाना चाहो उस डिजाइन में कन्वर्ट कर सकते हो। कलर यहाँ से जो भी कलर चेंज करना हो कलर भी चेंज कर सकते हो। ब्लैक कलर है, यहाँ पे येलो कलर कर दो, ये हमारा थ्री डी में बन जाएगा। इसको हम जिस एंगल में कन्वर्ट करेंगे उस एंगल में हम इसको यहाँ से बना सकते हैं। जो भी स्टाइल अप्लाई करना हो आप लोग एक एक करके इन ऑप्शन को यूज कीजिए। बहुत ही नॉर्मली इन ऑप्शन को हम यहाँ से ड्राई कर सकते हैं। कुछ इस स्टाइल में कन्वर्ट करना हो तो यहाँ से हम स्टाइल दे सकते हैं। अगर इस तरीके से हमें कोई भी चीज़ बनानी हो, कोई ऑब्जेक्ट की डिजाइन करनी हो तो हम एक्सट्रूड टूल का यूज करते हैं। एक्सट्रूड टूल की सहायता से अपने ऑब्जेक्ट को हम थ्री डी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने drop shadow, Contour, इससे रिलेटेड जो भी हमारे ऑप्शन है इनको एक एक करके कंप्लीट किया कि इनका यूज क्या है और इनका हम CorelDRAW में किस तरीके से यूज करते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे एक एक टूल को कंप्लीट कर रहे हैं कि किस टूल से क्या होता है। आगे जब हम प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे, जो भी प्रोजेक्ट बनाएंगे उन सभी प्रोजेक्ट में इन्हीं टूल की सहायता से हम प्रोजेक्ट बनाएंगे। जैसे लोगो बनाना है, बैनर बनाना है, पोस्टर या भी किसी भी प्रकार की कोई ग्राफिक डिजाइनिंग करनी होती है तो इन्हीं टूल का यूज करते हैं। तो अभी आप लोग अच्छे से इन सभी टूल्स का प्रैक्टिस कीजिए, ये समझिए कि इस टूल्स का यूज क्या है। और इसीलिए हमने CorelDRAW की बिल्कुल बेसिक से लेके क्लास शुरू की है ताकि आप लोगों को बहुत ही हेल्पफुल हो सके। अगर साथ में आप लोग ADCA का कोर्स करना चाहते हो तो ADCA का कोर्स पूरा हमारे चैनल के माध्यम से कंप्लीट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। और जब हम ADCA का पूरा कोर्स कंप्लीट करेंगे तो इसका सर्टिफिकेट आप लोग कैसे डाउनलोड करेंगे वो भी बताएंगे। और यहाँ पे आप लोग इसका जो पीडीएफ नोट्स एडीसीए के वो आप लोगों को कहाँ मिलेंगे, इसका वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड कर दिया गया है। आप लोग उस वीडियो को देखिए और उस वीडियो की लिंक आप लोगों को ऊपर आई बटन में भी मिलेगी और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो चलिए हम अपने वीडियो को एंड करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे इसके आगे के ऑप्शन, ट्रांसपेरेंसी क्या होता है, फिल कलर क्या होता है, इन सभी ऑप्शन को हम एक एक करके कंप्लीट कर लेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और अपने दोस्तों तक शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमारे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे।